Hey, what's up guys, welcome to this video और आज के इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं Windows 10 इंस्टोरेशन के बारे में क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों ने जो हम मुझे comment section में बोला था कि नए laptop या फिर desktop में easily Windows 10 कैसे install करते हैं तो उस पे भी जो है नहीं में यहां पे आपको कोई pirated या फिर क्रेक वर्जन कैसे install करना है उसके बारे में भी जॉम यहां पे बात नहीं करने वाले यहां पे मैं genuine Windows 10 easily कैसे install करते हैं उसी process को यहां पे मैं explain करने वाला हूँ तो सबसे पहले जो हम जान लेते हैं कि इस process के लिए आपको क्या-क्या चीजों की ज़रूरत पढ़ने वाली है तो सबसे पहले तो आपको लगेगा Windows 10 का license जो कि आपको purchase करना पड़ेगा हाला कि ज्यादा तर इंडियान जो है pirated windows prefer करते है जो कि privacy को लेके बिल्कुल भी safe नहीं है उसमें बहुत सारे problem जो है वो आ सकते है तो उससे बेटर है कि आप Windows 10 का license खरीद के एक genuine Windows 10 जो है वो use करें तो अब आपका सवाल होगा कि कहां से ये Windows 10 license हम खरीदे तो वो भी चलो मैं आपको यहां पर बता देता हूँ तो एक तो आप जो है official Microsoft Store या फिर Amazon से Windows का retail version पर्चेस कर सकते हो जिसको ज़्यादा तर लोग खरीदना पसंद नहीं करेंगे क्योंकि काफी ज़्यादा जो ये महिंगा पड़ता है लेकिन इसके अलावा और एक option है जैसे कि आज कल आपको पता है कि बहुत सारी website बहुत से सस्ते दाम में OEM और Volume Retail Keys प्रोवाइट कर रही है जो कि आप खरीद के यूज कर सकते हो और ये Keys जिप जो है 600 से 1500 रूपीज के आसपास खरीदने को मिल जाती है जो की काफी सस्ता option है जिन्यून Windows 10 यूज करने का और हर कोई इसे अफोड भी कर सकता है हाला कि इसमें से बहुत सारी website जो है फ्रोड भी है जिसके बारे में मैंने अदग से एक वीडियो भी बनाया था तो आप चाहो तो वह भी जो है मेरी चैनल पर चेक कर सकते हो वेल अब इसमें से कितनी website जिन्यून है वह तो मुझे पता नहीं मैंने सारी ट्राइ नहीं की लेकिन अगर आपको खरीदना है तो मैं एक option आपको जो है दे सकता हूँ आप TechMart Unbox.com करके एक website है वहां से आप ये विंडोस लाइसंस जो है वो पर्चेस कर सकते हो क्योंकि वहां पर मैंने रिसेंटली विंडोस 10 प्रो का OEM लाइसंस पर्चेस किया था और मेरा जो और एक्पिरेंस रहा वो काफी अच्छा रहा है मैंने कुछ 900 रूपीस के आसपास जो है विंडोस प्रो का OEM की लाइसंस वहां से खरीदाता तो आप चाहो तो वह वहां से खरीद सकते हो इसके अलावा और क्या-क्या लगेगा वो देख लेते हो तो आपको minimum 8GB के इसमें pen drive की ज़रूरत पड़ेगी इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी और एक दो घंटे का आपका कीमती समय मिली जो इसमें लग जाएगा और हाँ अगर आप फर्स्ट टैम अपने laptop या PC में OS इंस्टॉल कर रहे हो तो आपको अलग से and creation tool के नाम से और आपको जो पहला result दिखे उस पर क्लिक कर दीजे और आप आजाएंगे Microsoft की official website पर जहां पर आपको इसकी download link मिल जाएगी इसको download कर लिजे छोटा सा application है अप्रोक्स ATM गा जो के बहुत जल्दी download हो जाएगा और एक बार download होने के बाद उसको open कर लिजे और यहां पर इस tool को जो है ready होने पर थोड़ा सा time लग सकता है यह depend करता है आपके internet speed पर अगर speed अच्छी है तो यह जल्दी हो जाएगा इसके बाद आपको यहां पर जामेंड कर्डिशन एक्षेप करनी होगी और आप जो हो यहां पर इस तरह से space पर आजाओगे जिसमें आपको दो option दिखाए देंगे जिसमें से एक आपको create installation media वाला option दिखाए देगा उसको आपको सिलेक करना है और next बटन को प्रेस करना है इसके बाद आप इस पेस पर आजाओगे जहां पर आपको लेंगवेश सिलेक करनी है एडिशन सिलेक करना है जो के by default windows 10 ही रहेगा और architecture में आपको 32 bit या फिर 64 bit में से कोई एक option सिलेक करना है जिसमें से 98% आपको जो है 64 bit का ही option सिलेक करना है इसके बाद next step में आपको सिर्फ दो option दिखाए देंगे तो मुझे यहां पर refresh drive करने की ज़रूद नहीं है मैं directly उस pen drive को यहां पर सिलेक कर लूँगा और next button को प्रेश कर दूँगा अब यहां पर process start हो जाएगी जिसको पूरा होने पर शायद 30 minutes से 2 hours तक का time लग सकता है यह depend करता है आपकी internet की speed पर अगर speed अच्छी है तो यह बहुत जल्दी हो जाएगा तो अब जो process 100% पूरी हो चुकी है अब आपकी pen drive जो है पूरी तरह से तयार है Windows 10 के साथ अब आप अपनी pen drive को इस computer से निकाल सकते हो और उस laptop और computer में attach कीजिए जिसमें आपको Windows 10 इस्टॉल करना है पेंटर्यव अटेच करने के बाद अगर आपका computer पहले से on है तो उसको restart कीजिए या फिर off करके वापस on कीजिए क्यूंकि आपको इसके लिए जो है उसके BIOS सेटिंग में जाना होगा इसके लिए आपको इसको आपको ऑफ करके वापस on करना तक पड़ेगा ताकि आप इस प्रेश करके BIOS सेटिंग ओपन कर लीजे एक बात याद रहिए BIOS ओपन करने के जो कीज होती हो डिपन करती है आपके motherboard और laptop के ब्रांड पे तो यह डिफरेंट हो सकती है आप इसीली यह गूगल पे सर्च करके जो है पता कर सकते हो लेकि ज्यादा तर जो है एप टू, एप 12 में से ही कोई एक की होगी तो इन सब को बारी बारी प्रेस करके जो है पता कर सकते हो तो इस BIOS सेटिंग को ओपन करके आपको इसके बूट ओप्शन में जाना है यहाँ पे जैसा स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ज़रूर नहीं कि आपके कॉम्पूटर में भी वैसा ही द करती हो तो आप उस तरह से उसको शेट कर सकते हो अपने पेंडराय को सब से आगे सेट कर दीजे और अपने बायो सेटिंग को सेव करके एकजिट कर दीजे अब आपका सब कुछ जो है सही है तो आपका विंडोस 10 इस्टोरशन स्टार्ट हो जाएगा और अगर आपको इसम करने के पाद आप इस्टोल बटन प्रेस कर दीजे और आपका विंडोस 10 इस्टोल होना स्टार्ट हो जाएगा इसके बाद आपको एक पॉप अप देखने को मिलेगा जिसमें आपको एक्टिवेशन की इस्टोल करनी है तो अगर आपने पहले से लाइसंस खरीदा तो आप आपको विंडोस 10 होम या फिर प्रो में से एक वर्जन सिलेक करना है तो जिसका आपने लाइसंस खरीदा है या फिर जिसके लाइसंस आप खरीदने की सोच रहे हो उसी को सिलेक कीजिए अधरवाइस वो लाइसंस जो है उस पे वर्क नहीं करेगा तो मेरे पास यहाँ पे लाइसंस है वो विंडोस10 प्रो का है तो मैं वही सिलेक करूंगा इसके बाद नेक्स क्रीड में आपको जो है सिलेक करना है कस्टम इंस्टोल जिसमें आपको option मिलागा कि आप कोनसे ड्राइव या पार्टिशन में विंडोस10 इंस्टोल करना चाहते हो यहां पर मेरे इस्टोल करना चाहते हो Windows 10 वह यहां पे आप सिलेक्ट कर सकते हो और जैसे ही आप डिसाइट करना है उसके बाद नेक्स बटन को प्रेश कर दीजिए और आपका Windows 10 इंस्टोलिशन स्टार्ट हो जाएगा इस प्रोसेस को जो है थोड़ा सा टाइम लग सकता है और यह सारे स्टेप पूरे होने के बाद आपका इसका मतलब है कि आपका Windows 10 पूरी तरह से आपके computer में इस्टोल हो जुका है रिस्टार्ट होने से पहले आप अपनी pen drive को रिमुव कर लीजिए या फिर BIOS प्राइटी जो है वापस चेंज कर दीजिए अधर्वास क्या होगा कि फिर से Windows 10 इंस्टोलिशन प्रोसेस जो है वो कर पाओगे और यह सारे इजी पासफ़र्ट पोर्टोन और प्राइवसी सेटिंग के बाद आपका Windows 10 जो है चल पड़ेगा तो बस यही इंस्टोर्शन प्रोसेस थी काफी आसान प्रोसेस है आप एजी जो है एक बार देखने के बाद अपने आप से कर सकते हो अगर आपने वीडियो थोड़ा सा जो है लंबा हो गया लेकिन मैंने पूरी कोशिश की कि आपको कम पाइम में स्टेप बाइस सारी गाइड में दे पाओ लेकिन फिर भी अगर आपको कोई प्रोब्लेम होती है तो इसके लिए आपको जो मुझे लीचे कमेंट के जरीए पूच सकते है म मैं जितनी जल्दी हो सकाए आपकी प्रोब्लेम शोल करने की कोशिश करूँगा अगर आपको ये वीडियो जो है पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए शेर कीजिए और ऐसे ही टेकनोजी की दुनिया से जुड़े रहना चाहते है तो प्लीज मे करेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तब